बिहार का हर कोना अभी छट महापर्व को लेकर आस्था की रंग में रंगा हुआ है वही राजधानी पटना से सटे मनेर में खड़ना के दिन शनिवार को जम कर गोली चली आपसी विवाद में चली इस गोली ने एक गर्वती की जान ले ली दो पक्षों की बीच छिरे विवाद में देखते ही देखते बरा रूप ले लिया और फिर एक पक्ष के लोग गोली चलाने लगे इस गोली बारी में एक महिला की मौत हो गई महिला की मौत के बाद पूरे परिवार में कोहरा मच गया मितका की पहचान पूजा दीवी के रूप में हुई हत्या की घटना को लेकर सादिकपुर गाउं में आक्रोश का माहौल कायम है वैसूचना के बाद मनीर पुलिस मौके पर पहुँची और इलाका पूरी तरह से च्छावनी में तबदील हो गया भारी तादाद में पुलिस बल घटना स्थल पर पहुचे हैं ग्रामीनों ने बताया कि दो पक्ष के लोग आमने सामने हो गए किसी मुद्दे पर कहा सुनी आगे बढ़ गए और जम कर मार पीठ हुई अचानक गोली बारी भी शुरू हो गए इस दोरान अपने मायके दानपूर पतलापूर से छट करने आई गर्वबती महिला पूजा दीवी को भी गोली लग गई और उसकी मौत हो गई फिलाल मामले में पुलिस कारवाई के लिए जुटी हुई है वही तेवहार की खुशी अब मातम में तबदील हो गई है